गुर्मानिंग स्टुडेंट्स आज हम एक्सेस 5 करेंगे एक्सेस 5 में हम मल्टिप्लाई करना सीखेंगे यहाँ पर आपको मल्टिप्लाई करना है फर्स्ट हैडिंग देखिए यहाँ है 819 को 208 से मल्टिप्लाई करना है यहाँ पर हम simple से सवाल बनाएंगी और 2 से multiply करेंगे देखिए हमारे पास question है 819 by 208 819 को 208 से multiply करेंगी तो हम एक सवाल बनाएंगी यहाँ पर देखिए हमें 8 का table पहले हम 9 बार पढ़ेंगी फिर 1 बार फिर 8 बार फिर हम 0 का table पढ़ेंगी 0 का table 9 बार 1 बार 8 बार फिर 2 का table पढ़ेंगी 2 का table 9 बार 1 बार 8 बार multiply के सवालों को करने के लिए आपको table का याद होना बहुत ज़रूरी है अगर आपको table याद नहीं है तो आप multiply के questions नहीं कर पाएं यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम 8 का table पढ़ेंगे 8, 9, 72 72 का 2 carry 7 8 का table 1 बार पढ़ेंगे 8, 1 बन जा, 8 8 में हम 7 plus करेंगे 15 आएगा 15 का 5 carry 1 8 का table 8 बार पढ़ेंगे 8, 8, 2, 64 64 में हम 1 plus करेंगे 64 में 1 plus करेंगे तो आएगा 65 65 अब देखिए हम दूसरी डिजीर के नीच लाएंगे तो हम एक डिजीर कें नीचे liegi हम के फीनठीज के क्रॉस्त राएंगे आफ हम इन कपा डेंगे था-गर फीनफ alltid भाड़ें तो और ऐना हम हमें 30 ले नहीं है थीं सीडिक का तीरी डीजिट हमलों पास टू का टेबल हमें टो हम यहां पर टो में हमें हमिने शे Nord 느न आद ul नेट टोपल के कि नहीं आ पर पढ़ेंगे टू-सक्र्ट करेंगे तो ilaq का टेबल बन बार पड़ेंगे टू बहन जाट टू तो में हम बन प्लैस करेंगे तो 3 आयाए गाइग टू का टेबल वर पड़ेंगे टू एट जा ンド okay आब हमारे पास यह थृ नंबर्स हमें है अब हम्नेट घ्लस करेंगे तू बैं क्रोस, प्लस करेंगे तो 2 आएगा 5 में 0 प्लस करेंगे 5, 5 में 8 प्लस करेंगे 8, 5, 13 10, 10 का 0 आएगा carry 1, 6 में 1 प्लस करेंगे 7, and 1 का 1 तो यह हमारा multiply करने के बाल answer इस heading के आपको E तक question करना है F, G, H आपको match के register में नहीं करने है आपको इस heading के E तक question करने है second heading देखिए find each of the following product कि आपको product find करना है इसमें तो product का मतलब होता है कि इसमें आपको क्या करना है multiply करना है product कब निकल के आता है जब हम multiply करते है तो multiply करने के बाद जो answer होता है उसे हम क्या बोलते है ऐसा करिए आप इसमें E तक question नहीं करेंगे आप इसके F तक question करेंगे क्योंकि यह जो दौनों questions है यह same है तो आपको second heading नहीं करनी है बस आपको यह समझना है कि अगर product लिखा हुआ है तो भी हमें multiply करना है और multiply लिखा हुआ है तो भी हमें multiply करना है तो आपको first heading के F तक question करना है मैं इसके register में second heading आपको नहीं करनी है कि अपको नहीं करना है